नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करते हैं पिछले वीडियो में पूछे गए प्रश्न से। जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वयस्क मताधिकार का प्रावधान है। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अनुच्छेद 325, ऑप्शन बी अनुच्छेद 326, सी अनुच्छेद 327 और ऑप्शन डी अनुच्छेद 328। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अनुच्छेद 326। चलिए बढ़ते हैं अब अपने संपादकीय की ओर। देखिए, ये दो संपादकीय आज के हिंदू पेपर में मौजूद हैं। पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है ऑथोरिटेरियन टर्न, तो यह अमेरिकी चुनाव में मतदान की प्रक्रिया के बीच ट्रंप के जीत वाले बयान पर आधारित है। हमारे पाठ्यक्रम के दृष्टिकोण से यह उपयोगी नहीं है। चलिए देखते हैं दूसरा संपादकीय, क्या शीर्षक है? Star status. इस विषय पर हमने 4 अक्टूबर के संपादकीय से संबंधित वीडियो में चर्चा की है, इसीलिए इस संपादकीय की भी चर्चा इस वीडियो में हम नहीं करेंगे। अब हम बढ़ते हैं उस संपादकीय की ओर जिसकी चर्चा इस वीडियो में की जाएगी। उस संपादकीय का शीर्षक है जस्ट लाइक कॉर्न और इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से। और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय मुख्य फसलें, देश के विभिन्न भागों में फसलों का पैटर्न, सिंचाई के विभिन्न प्रकार एवं सिंचाई प्रणाली, कृषि उत्पादन का भंडारण, परिवहन तथा विपणन संबंधित विषय और बाधाएं, किसानों की सहायता के लिए ई प्रौद्योगिकी के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है बिहार में कृषि की संभावना। तो देखिए, इसमें कोई संदेह नहीं है कि बिहार में कृषि क्षमता है या नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर बिहार की मिट्टी की बात की जाए तो बिहार में जलोढ़ मिट्टी है, वहीं बिहार में पर्याप्त जल स्रोत है जैसे गंगा, सोन, गंडक, कोसी जैसी नदियां। वहीं अगर हम द्वितीय हरित क्रांति की बात करें तो द्वितीय हरित क्रांति के एक प्रमुख केंद्र के रूप में बिहार स्थापित हुआ है और इस दिशा में कार्य भी किया गया है। हमें यह पता है कि 1960 के दशक में देश में प्रथम हरित क्रांति की शुरुआत की गई। जहां प्रथम हरित क्रांति की अपनी सफलताएं हैं, वहीं इसकी कुछ सीमाएं भी हैं। अगर सीमाओं की बात की जाए तो रासायनिक उर्वरकों का अत्यधिक प्रयोग और सिंचाई की फ्लड तकनीक के कारण भूमिगत जल स्तर का निम्न होना, इनको शामिल किया जा सकता है। और इन्हीं सीमाओं को दूर करने के लिए दूसरी हरित क्रांति की शुरुआत की गई।
जिसमें जैविक आधारित कृषि क्रियाकलापों पर ज्यादा बल दिया जाता है। तो अब हम यहां जो द्वितीय हरित क्रांति के एक प्रमुख केंद्र के रूप में बिहार के उभरने की बात कर रहे हैं, तो इसका उदाहरण क्या है? इसका उदाहरण है मक्के की खेती। तो देश में मक्के के कुल उत्पादन का एक चौथाई उत्पादन बिहार में होता है। वहीं देश में जो मक्के का औसत उत्पादन होता है तो उसका दुगुना औसत उत्पादन बिहार में मक्के का किया जाता है। वहीं कोसी सीमांचल क्षेत्र के कई किसान प्रति एकड़ 50 क्विंटल या उससे ज्यादा का उत्पादन करते हैं और मक्के का यह उत्पादन अमेरिका के हार्टलैंड कहे जाने वाले मक्का उत्पादक क्षेत्र से तुलना करने के योग्य है। अब मक्के का यह जो उत्कृष्ट उत्पादन किया जाता है तो उसका श्रेय किसको जाता है? उसका श्रेय जाता है मल्टीनेशनल सीड कंपनी और बड़े व्यापारिक फर्म को। इन्होंने या इनके प्रयास से रबी के मौसम में जबकि साफ आकाश, कम तापमान, बाढ़ का अभाव और निम्न कीट संक्रमण की स्थिति रहती है, मक्के का उत्कृष्ट उत्पादन किया जाता है। इतना ही नहीं, अगर मक्के की खेती अप्रैल से लेकर जून महीने के बीच भी की जाए तो इस बीच भी मक्के की खेती संभव है। उस समय जबकि मक्के की उपलब्धता न केवल भारत बल्कि दक्षिण अमेरिका में भी नहीं होती है। बिहार में 21वीं सदी के प्रारंभिक दशक में मक्का उत्पादन को किसान ने चुना, परंतु ऐसा नहीं है कि केवल बिहार के किसानों ने मक्का उत्पादन में ही सफलता हासिल की है, बल्कि अन्य फसल जैसे कि लीची और मखाना, जिसे फॉक्स नट भी कहते हैं, के उत्पादन में भी सफलता हासिल की। अब यहां यह महत्वपूर्ण है कि चाहे वो मक्का हो, चाहे वह लीची हो, चाहे वो मखाना हो, इसके उत्पादन में बिहार के किसानों ने जो सफलता हासिल की है उसमें गौर करने वाली बात यह है कि इसमें पूर्ण रूप से योगदान निजी क्षेत्र का है। वहीं इन फसलों से संबंधित कोई भी एमएसपी नहीं है। उसके अलावा इसमें एपीएमसी मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी की भी कोई भूमिका नहीं है। अब देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं कि पिछले दशक में बिहार में कुछ बुनियादी सुविधाओं में सुधार हुआ है, जैसे कि सड़क, बिजली और पानी। परंतु कृषि क्षेत्र में अभी भी सिंचाई पर अगर निर्भरता की बात की जाए तो किसानों की निर्भरता डीजल पंप पर है, क्योंकि बिजली की पहुंच जरूर हो गई है, लेकिन थ्री फेज की अगर बात करें तो थ्री फेज बिजली की पहुंच नहीं है। तो अब देखिए कि इसका क्या नुकसान है। तो नुकसान यह है कि किसानों की जो लागत है वो सिंचाई में वो ज्यादा पड़ रही है। वहीं डीजल पंप के उपयोग के कारण न केवल पर्यावरण प्रदूषण स्तर में वृद्धि होती है, बल्कि भूमिगत जल स्तर में भी कमी होती है।
तो बिहार के लिए जो यह आवश्यकता की बात कही जाती है कि वहां पर आर्थिक विकास की गति तेज हो, तो इस आर्थिक विकास की गति को तेज करने के लिए यह आवश्यक है कि कृषि पर ध्यान केंद्रित किया जाए। साथ ही कृषि से संबंधित आधारभूत सुविधाओं का भी विस्तार किया जाए ताकि बिहार के लोगों को नियमित रोजगार और नियमित आय की प्राप्ति हो। इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने यह देखा कि बिहार के आर्थिक विकास में कृषि निर्णायक भूमिका निभा सकती है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। यह रहा हमारा अगला टॉपिक जिसका शीर्षक है fixing the rules of the economy. इसे लिया गया है द हिंदू से और हिंदू में प्रकाशित यह जो आलेख है, यह आलेख जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास तथा रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। सबसे पहली बात तो यह है कि इसका आधार क्या है। इसका आधार है मशीन एवं मानव कार्य के मध्य संतुलन। आर्टिकल यह कहता है कि भारत में आय संकट मौजूद है। वह कैसे? वह इस तरीके से कि अगर भारतीय लोगों के आय पिरामिड पर गौर किया जाए तो आय पिरामिड के निचले स्तर पर जो मौजूद लोग हैं उनकी आय का स्तर अत्यंत ही निम्न है। अब देखिए, अब यहां पर यह है कि अर्थशास्त्री इसका समाधान देते हैं। समाधान क्या देते हैं कि अगर मुक्त बाजार हो, उत्पादकता में सुधार हो और तकनीक का अगर प्रयोग किया जाए तो लोगों की आय में वृद्धि हो सकती है। तो अब इस आर्टिकल में यह बात कही गई है कि अर्थशास्त्र के इन आधारभूतों की पुनर्परीक्षा की जाए, वो भी किसके संदर्भ में? मानव कार्य के संदर्भ में। तो चलिए करते हैं पुनर्परीक्षा। तो सबसे पहली बात यह है कि अर्थशास्त्री जो इस मुक्त बाजार की बात करते हैं तो आखिर मुक्त बाजार किन संदर्भों में है? तो पहला तो संदर्भ यहां पर यह है कि मुक्त बाजार के अंतर्गत कृषि उत्पादों की पहुंच अंतिम उपभोक्ताओं तक आसान हो जाती है। तो इसका लाभ किसको मिलता है? इसका लाभ मिलता है किसानों को। और जब किसानों को इसका लाभ मिलता है तो फिर क्या होता है कि उनको उस फसल का उच्च मूल्य प्राप्त होता है और उच्च मूल्य प्राप्त होने का परिणाम क्या होता है कि उनकी आय में वृद्धि होती है। तो मतलब यहां पर यह है कि अगर हम एपीएमसी के संदर्भ में केंद्र सरकार के द्वारा जो हालिया संशोधन किया गया है तो उस हालिया संशोधन से हम इस सिद्धांत को जोड़कर देख सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं मुक्त बाजार के उस भाग की जिसमें श्रमिकों की बात कही जा रही है। इसका अर्थ यहां पर क्या है? इसका अर्थ यहां पर यह है कि अगर बिना कानूनी अड़चनों के श्रमिकों की पहुंच अगर बाजार तक होती है तो फिर इससे निवेशकों को बड़ा फायदा होता है, ठीक है। और जब निवेशकों को ज्यादा फायदा होगा तो फिर निवेशक उस देश में या उस क्षेत्र में ज्यादा निवेश करने को आकर्षित होंगे। परिणाम क्या निकलेगा? फिर वही ज्यादा से ज्यादा निवेश। अब देखिए, अब यहां पर यह है कि अगर लोगों के पास पर्याप्त आय होगी तो पर्याप्त आय होने से बाजार में मांग में वृद्धि होगी, और अगर मांग में वृद्धि होती है तो फिर इससे अनुकूल व्यापार वातावरण का निर्माण होता है। क्योंकि यह देखा गया है कि जब लोगों के पास पर्याप्त मात्रा में आय नहीं होती है तो फिर निम्न आय के कारण जो निवेश है उस निवेश की दर में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। वहीं आइए दूसरे जो हमने मुक्त व्यापार में श्रमिकों की उपस्थिति की बात की तो इसका कैसे लाभ मिलता है वो देखिए कि अगर श्रम की उपस्थिति मुक्त बाजार में होती है तो फिर क्या होता है कि श्रमिक को हम मांग और पूर्ति के साथ जोड़कर देखते हैं। तो जब मुक्त बाजार में श्रमिकों की उपस्थिति होती है तो श्रमिकों की जितनी मांग नहीं होती है उससे ज्यादा उसकी पूर्ति होती है। तो फिर यहां पर क्या होगा? तो यहां पर यह होगा कि जो मजदूरी है वह क्या हो जाएगी, उसमें कमी होगी। और अगर मजदूरी की दर में कमी होती है तो फिर निवेशक पर जो मजदूरी देने का भार होता है उसमें भी कमी आ जाती है। अब हमने मुक्त बाजार के अंतर्गत हमने दोनों की बात की, जहां हमने उत्पाद की पहुंच की बात की, वहीं हमने श्रमिकों के भी वहां पर उपस्थित होने की बात की। अब यहां पर यह बात कही जा रही है कि श्रमिकों के मुक्त बाजार में उपस्थिति क्या उचित है? तो आर्टिकल में यह बात कही जा रही है कि यह किसी भी दृष्टिकोण से उचित नहीं है। वह इसलिए उचित नहीं है क्योंकि श्रमिक और वस्तु दोनों में बहुत अंतर है। हम श्रमिकों की तुलना कृषि उत्पाद और खनिजों से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कानूनी अड़चनों की अनुपस्थिति किसके दृष्टिकोण से? निवेशकों के दृष्टिकोण से, जबकि श्रमिकों के दृष्टिकोण से क्या? कानूनी सुरक्षा का अभाव। तो अगर यह स्थिति मौजूद रहती है तो इसमें श्रमिकों के शोषण होने की संभावना काफी ज्यादा होती है। और आर्टिकल में श्रमिकों के इस स्थिति की तुलना दासता से की गई है। वहीं देखिए दूसरी बात यहां पर यह है कि आर्थिक प्रगति तभी संभव है जबकि उत्पादकता में वृद्धि हो। मतलब ये कि आर्थिक प्रगति के लिए यह एक आवश्यक शर्त है कि उत्पादकता में भी वृद्धि हो। और उत्पादकता की क्या परिभाषा है? उत्पादकता की परिभाषा यह है कि उत्पादकता निर्गत और आगत का अनुपात होता है। मतलब आगत यहां पर यह है इनपुट और निर्गत यहां पर यह है आउटपुट। इसका अर्थ यहां पर यह है कि कम आगत हो और ज्यादा से ज्यादा अगर निर्गत हो तो फिर उत्पादकता क्या होती है, उसमें वृद्धि होती है, और जितनी उत्पादकता बढ़ती है उतनी ही आर्थिक प्रगति होती है।
और वही अर्थशास्त्री किसी अर्थव्यवस्था की उत्पादकता के मापक के लिए श्रमिक उत्पादकता को एक आधार के रूप में लेते हैं। तो आखिर श्रमिक उत्पादकता को कैसे आधार लिया जाता है? तो देखें इसका क्या सूत्र है। इसका सूत्र यहां पर यह है कि इसमें जो आगत है वहां पर श्रमिकों की संख्या को लिया जाता है, जबकि जो निर्गत है उसमें किसको लिया जाता है? उसमें जीडीपी को लिया जाता है। और एक कंपनी भी अपनी उत्पादकता की माप के लिए इसी जीडीपी और श्रमिक संख्या के अनुपात को आधार के रूप में लेता है। तो एक कंपनी अपनी उत्पादकता को बढ़ाने में दो प्रकार की रणनीति का इस्तेमाल कर सकता है। पहली रणनीति क्या है, जरा उस पर गौर कीजिए कि बिना श्रमिकों की संख्या को बढ़ाए उत्पादकता में वृद्धि करना। तो अब यहां पर यह है कि अगर उत्पादकता में वृद्धि की जाती है तो मतलब यह कि वस्तु और सेवा इन दोनों के उत्पादन में भी वृद्धि करनी है, तो फिर यह कैसे संभव हो पाएगा? क्योंकि आपने तो श्रमिकों की संख्या बढ़ाई नहीं। तो यह संभव होता है मशीन और नई तकनीक के प्रयोग के द्वारा। मतलब यह कि बिना श्रमिकों की संख्या को बढ़ाए मशीन और तकनीक के प्रयोग के द्वारा उत्पादकता में वृद्धि करना। और यह कब संभव होता है? यह तब संभव होता है जबकि एक कंपनी या किसी देश के पास पर्याप्त पूंजी की उपलब्धता हो। तो हमने यहां पर बात की पहली रणनीति की। अब हम बात करते हैं दूसरी रणनीति की। इसके अंतर्गत क्या होता है, जरा इस पे गौर कीजिए। इसके अंतर्गत यह होता है कि एक नियोक्ता श्रमिकों की कुशलता को बढ़ाने का हमेशा प्रयास करती है और इसके अंतर्गत यह होता है कि एक विशिष्ट प्रकार की संस्कृति का निर्माण होता है कार्यस्थलों पर, जिसमें समय के साथ-साथ श्रमिकों की दक्षता में वृद्धि होती है। और यह नियोक्ता मतलब जो काम पर रखता है और श्रमिक के मध्य एक सहयोग पर आधारित होता है और इसका उद्देश्य होता है जो सिस्टम है उसकी कैपेसिटी को बढ़ाना, मतलब जो प्रणाली है उसकी क्षमता में वृद्धि करना, ताकि सीमित संसाधनों से ही ज्यादा से ज्यादा उत्पादन संभव हो सके। और इसको क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। इसी टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट का प्रयोग करते हुए जापान में 1960 और 1970 के दशक में वहां की कंपनियों ने ज्यादा से ज्यादा उत्पादन किया, जबकि वहां पर संसाधन सीमित हैं। जापान की कंपनी ने श्रमिकों के साथ दीर्घकालिक रोजगार कॉन्ट्रैक्ट किया। वहीं जापान की कंपनियों ने श्रमिकों की कुशलता में वृद्धि के लिए उन श्रमिकों में निवेश किया।
अब ये देखिए, अगर हम मानव और मशीन की परस्पर तुलना करें तो हम क्या पाते हैं कि समय के साथ साथ मशीन में घिसावट होती है, जबकि समय के साथ साथ मानवीय क्षमता में बढ़ोतरी होती है। हां, उसकी शर्त है, शर्त यह है कि अगर जो मानव है उसे अगर सही वातावरण मिले और अगर उसे सही समय पर सिखाया जाए तो उसकी क्षमता में वृद्धि होती है। जबकि खराब प्रबंधन क्या करता है वो जरा देखिए। खराब प्रबंधन हमेशा उत्पादकता में वृद्धि के लिए श्रमिकों की संख्या के साथ वो हमेशा हेरफेर करता है, मतलब वह हायर एंड फायर की पॉलिसी को अपनाता है। आखिर यह क्या है? यह है कि जब आवश्यकता पड़े तो श्रमिकों की भर्ती कर ली जाए और जैसे ही आवश्यकता समाप्त हो फिर श्रमिकों को काम से निकाल दिया जाए। तो यह कार्य एक कंपनी भले कर सकती है, लेकिन एक देश यह कार्य नहीं कर सकता है, क्योंकि अगर एक देश की निम्न उत्पादकता है तो इसका मतलब यहां पर क्या है कि प्रति व्यक्ति जीडीपी की स्थिति निम्न है। तो सरकार हायर एंड फायर की पॉलिसी अपना सकती है? बेशक नहीं, सरकार हायर एंड फायर की पॉलिसी नहीं अपना सकती है। तो फिर स्थिति तो यह भी होगी क्या कि सरकार काम पर भी लोगों को नहीं रख सकती है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है? ऐसी स्थिति में श्रमिकों का पलायन होता है। पलायन देश के भीतर होता है और पलायन एक देश से दूसरे देश में होता है। तो अब देखिए, यहां पर इस आर्टिकल में प्रसिद्ध अर्थशास्त्री ई शुमाकर का उल्लेख किया है। ई शुमाकर की एक प्रसिद्ध पुस्तक है स्मॉल is beautiful, इसका भी इसमें उल्लेख है। 1966 ईस्वी में ई शुमाकर ने एक निबंध लिखा जिसका शीर्षक था इंडस्ट्रियलाइजेशन थ्रू इंटरमीडिएट टेक्नोलॉजी। इसमें इन्होंने कहा कि विकासशील देश अपनी उत्पादकता में वृद्धि के लिए विकसित देशों के उत्पादन प्रक्रिया का पालन ना करें। देखिए क्या है इसका मतलब। मतलब यह है कि विकसित देशों के द्वारा जिस उन्नत तकनीक के द्वारा उत्पादन किया जाता है उससे अलग जो विकासशील देश हैं वो क्या करें कि वो मध्यवर्ती तकनीक का प्रयोग करें। मतलब तकनीक ना तो बहुत पुरानी होनी चाहिए और ना ही ज्यादा उन्नत होनी चाहिए, क्योंकि विकासशील देशों को संतुलन स्थापित करना होता है। किसके मध्य? मशीन के प्रयोग एवं श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराने के बीच। और इसी में एक टर्म निकल कर आता है और वो टर्म क्या है? वह है गुड जॉब का टर्म। गुड जॉब का मतलब क्या है? देखिए, ऐसे अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात हम करें तो गुड जॉब का मतलब होता है कि श्रमिक और नियोक्ता के मध्य संविदा। लेकिन इस आर्टिकल में प्रारंभ में गुड जॉब में क्या लिखा गया है कि श्रमिक और समाज के मध्य संविदा। तो देखिए क्यों लिखा गया वो देखिए, वह इस तरीके से लिखा गया है कि एक श्रमिक अर्थव्यवस्था की आवश्यकता के अनुसार उत्पाद और सेवा को उपलब्ध कराता है। वहीं समाज और अर्थव्यवस्था एक ऐसे वातावरण का निर्माण करता है जिसमें श्रमिकों के साथ सम्मानपूर्ण व्यवहार किया जाता है, साथ ही साथ श्रमिकों को सम्मानपूर्ण आय उपलब्ध हो इसकी भी व्यवस्था की जाती है। अब यहां पर यह है कि सरकार अपने कर्तव्य का पूर्ण रूप से पालन करते हुए सभी नागरिकों के भीतर एक अच्छे समाज के योग्य जो विशेषताएं होती है उसका निर्माण करे। अब यह समाज पर इसलिए जोर दिया गया है क्योंकि इसी समाज का भाग होते हैं निवेशक और उद्यमी। तो फिर परिणाम क्या होगा? परिणाम यह होगा कि श्रमिक और नियोक्ता, जिसकी मैंने अभी पहले बात की थी कि श्रमिक और नियोक्ता के मध्य संविदा, और यही गुड जॉब का अभिलक्षण है। अब देखिए कि ग्लोबलाइजेशन के बाद क्या देखा गया कि भले ही अगर श्रमिकों के पलायन की हम बात करें तो उसमें काफी समस्या है, लेकिन अगर पूंजी के पलायन की बात करें तो उसमें कोई भी समस्या मौजूद नहीं है। तो ग्लोबलाइजेशन के या वैश्वीकरण के बाद पूंजी के पलायन के कारण क्या हुआ कि बड़े निवेशकों और कंपनियों की पकड़ बाजार पर ज्यादा हो गई, और इन बड़े निवेशकों और कंपनियों ने श्रमिकों की तुलना में मशीन पर ज्यादा से ज्यादा निवेश किया। श्रमिकों की संख्या में कमी आई तो फिर श्रमिक संघ की शक्ति क्या हो गई, वह कमजोर हुई। और अगर बड़े संगठनों की उपस्थिति की बात की जाए तो इन बड़े संगठनों की उपस्थिति के कारण छोटे संगठनों या उत्पादन इकाइयों को भी नुकसान हुआ। तो अब इसका समाधान क्या है? जैसा कि इस आर्टिकल में बताया गया है, समाधान यह है कि इस प्रकार के छोटे संगठन या उत्पादन इकाई और जो भी श्रमिक हैं वो क्या करें, वो मिलें और आपस में मिलकर ना केवल संघ का निर्माण करें बल्कि नई तकनीक के प्रयोग को भी बढ़ावा दें। और इस क्षेत्र में जितने भी सुधार किए जाएं उन प्रत्येक सुधारों को अपनी आवश्यकता और अपने अधिकार की ओर झुका कर रखें। अब इससे संबंधित एक प्रश्न, प्रश्न है कि भारत जैसे विकासशील देश के लिए उच्च उत्पादकता लक्ष्य एवं गैर कुशल श्रमिक हेतु रोजगार उपलब्धता के मध्य संतुलन स्थापित करने के उपाय बताएं। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.